वीडियो के अंदर हम बजट को डिसकस करेंगे कि अभी अभी हाल ही में एक फरवरी को जो बजट है आपका वो पेश किया गया है तो जानेंगे कि बजट में ऐसा क्या कुछ खास है और आम आम लोगों के लिए इसके अंदर किस-किस बारे में जो बात की गई है एजुकेशन आपने भी तक बजट देखी लिया होगा कि किस से कितना इंवस्टमेंट किया गया है किसने इनको किसने पेश किया है ठीक है तो यह सारा complete information हम इस वीडियो में जानेंगे अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंस के साथ शेयर करना और वीडियो को लाइक करना चलिए इस कि अभी हाल ही में यूनियन बजट 2022 का जो है पेश किया गया है तो जानते हैं हम कि फाइनेंस मिनिस्टर कौन है हमारे निर्मला सितारमन उन्होंने इसे पेश किया है और यह कौन सा नंबर का था फौर्थ टाइम ठीक है फौर्ट टाइम उन्होंने क्या किया है बजट को कब आपका एक फरवर्ड हो जाए इसको इसे आगे देखीगा कि जो बजट है सबसे पहले स्टार्टिंग कभ हुई थी सबसे पहले हम तो रहा हिस्टर के बारे में जानते हैं इसकी कि जो बजट है सबसे पहले इंटेड्यूज कब किया था वो था आपका 7 अप्रेल 1860 को किस ने किया था ऐसा Scottish economist थे वो और politician भी थे उनका नाम था James Wilson इन्होंने इस word को introduced करवाया था लेकिन अगर आप से पूछ ले कि हमारे सवीधान यानि हमारे constitution के अंदर इस जो शब्द है बजट शब्द का उले कहा है तो आप मुझे कमेंटर के जरूर बताना ठीक है इससे आग 1947 किस ने किया आरके शनमुखम शिट्टी जी ने ठीक है याद रखेगा अगर यह तो मेल है आपके फिमेल पूछ ले यानि फर्स्ट वूमेन कौन थी जुन्होंने बजट को पेश किया था वो थी आपकी इंद्रा घांदी ठीक है उसके बाद है आपकी कौन निर्मला सिता अब पूछा जाएगा एक्जाम के पॉइंट ऑफ यू से निर्मले में पता होना चाहिए कि इस बार जो बजट की जो स्पीच की दूरेशन कितनी रही है अब तक कि सबसे जो शॉर्ट एस दूरेशन माने जाए तो यही है यो कि इससे पिछली बार जब उन्होंने बजट पेश किया था उस ताम इनकी डूरेशन कितनी थी टू अवर आपकी 42 मिनट यह थी उनकी लेकिन इस बार उन्होंने कितने मिनट स्पीच दी है वो है आपकी 92 मिनट जो कि अब तक का सबसे शॉर्ट एट माना जाता है अब इससे आगे कि इन चीजों को फॉकस में रखा गय यानि प्रियर्टी क्या रखी गई है इस बजट के अंदर वो देखते हैं सबसे पहले यह सारा में आपको आगे बताऊंगे यह सिर्फ आपका इंट्रोडेक्शन है आपके सामने ठीका आगे सब कुछ एक्स्लेइन करूंगी तो देखेगा किन-किन बातों को किन-किन बात के टितीमें डिकेसर में आपके सबसे अनने अधार में रखेस लिए कि या मश्च मवगी अपके बात किनमन बात कि कर्च में गई है अगर आप क्रिप्टों में इंवेस्टमेंट करते हो तो आपको कितना वह पड़ेगा 3-1% करण करक्ड्रों के जा надखेगा adds क्uestas के स्ग – अगर लेन देन करते हो आप ट्रांजिक्शन करते हो तो आपको 1% और इसमेड कर लो यह टोटल आपको 31% किया देना पड़ेगा इसके अंदर टैक्स देना पड़ेगा और यह कुशन आपको बताती हूं कि क्रिप्टो करणसी को हाल ही में किस देश के अंदर इसको लीगल कर लीगल कर देख्या देख्या लेकिन हमारे इंडिया में नहीं किया गया है अब यह सोचो आपके इसके इसकी पर टैक्स क्यों लगाया गया है तेक्स इसलिए लगाया गए क्विशन करते हैं तो क्रिप्टों में वह लोग लोग ज्यादा इंवेस्ट्स ना करें उसके वंदे भारत योजिना के तहत वंदे भारत जो ट्रेंस हैं जो आपके दो जार तेइस तक कितनी 400 और उसमें ट्रेंस एड़ कर दी जाएंगी यह कुछ है की पॉइंट्स है जो आपके सामने बजट के ज्यादा कुछ खास इसमें नहीं था आपके लगाव सिर्फ 20 पॉइंट जो आपके लोग डाउन लगा हुआ कोविड की वजय से तो क्या वह सब बच्चे के घर पर बैठ के पढ़ते हैं तो कोशिश की गई है कि वन लग चैनल खोला जाए किस योजना के तहता किया गया है यह विद्या योजना के तहता किया गया है अभी अभी रिसेंटली बज सबुआ है यह कि खांगा है उसके माध्याम से बच्चों को सेखाया यह यह एक है अपनी जो फ जेत्रिज बहाषा है उसके चैनल उसके माध्याम से बच्चों को सिखाने की कोशिश किinsa km 12 जेङगे, डोसमी 1 जाटने आउ और क्या है उसकी टाइग लाइन वह है वन क्लास वन चैनल इसे आगे हाइस्ट एवर इन्वेस्टमेंट सबसे जादा इस बार एजुकेशन से भी जादा स्पोर्ट्स के अपर फोकस किया गया है क्यों किया गया है कि टोक्यो ओलंपिक में अनीरा चोप्रा ने गोल्ड मैडल मिला था उसी दिन साथ अगस्त को ही जैवेलियन यानिकी भाला फेक दीवस मनाया जाता है और कितने दूर फैका था इन्होंने 87.85 इतने दूर इन्होंने क्या किया था उस बाला को फैका था तो इसी लिए ताकि जो हमारे युवा हैं वो जादा से जादा खेल के अंदर अ इसलिए स्पोर्ट्स के अंदर सबसे ज्यादा आपका 32 32 32 32.60 करोड इसपेस इन्वेस्टमेंट किया जाए सबसे हाइस्टा किसको किसको देखे किस प्लेयर को देखे वह हैं लाइक निरा चोप्रा और अभी हाली में निरा चोप्रा किया पदम शुरी अच्छ जनुरी को इससे अगहें चनुरी एक साइमने प्रेया आपके सामने हैं पॉइंट5 एक्सपेंशन ओवे लड़े का विस्तार किया जाएगा किसको प्रोमोट किसको प्रोमोट किए जए बीकिल्स को प्रोमोट किया जगा अभी आप देखते होंगे जब भी आप टोल जब आप रोड स सारा का सारा आपका डिजिटल हो जाए और क्या है इविकल को प्रमोट किया जाएगा ताकि हर कोई सारा कि वांपे एलेक्टिसिटी प्रड्यूस कि यही है इसा इसे लिए इंटरिंफ प्रोजेक्ट की बाद 255いた कि अंदर क्या दिया जाएगा मिला को न्यूट्रेंट्स जो फूर्ड इसमें न्यूट्रेंट्स प्रवायट किया जगा जो प्रेगिनेट लेडियों के लिए अब इसे आगे नेक्स पॉंट है आपके सामने जो बजट में इसका जिकर किया गया है वह आपका 10% ग्रोथ और यहनि इस बार टोटल बजट का जितना अब आपका 10% है वो आपका जो हमाई सुरक्षा यानि रक्षा डिपैंस एक्टर के इंदर इसको इंवेस्ट किया जाएगा इसे नेक्स है आपका जो क्रिप्टो करंसी जो मैं आपको पहले बता दिया था कि क्रिप्टो करंसी में इंडिया की जीडीपी ग्रोथ कितनी रहेगी वो है आपकी 9.2% यानि क्या हुआ था इससे पहले जैसे कोवीड हुआ थो क्या उसमें हमारा आयात निया जैसे कहते है एक्सपोर्ट इंपोर्ट हमारा इतना नहीं हो पाया हम लोग बिल्कुल डाउन में जाता है बिल्कुल इसको रीकवर करने के लिए अभी बताया गया कि आपी जीडीपी ग्रोथ कितनी रहेगी 9.2% रहेगी इसे नेक्स 11 पॉइंट आपके सामने न्यू वाइब्रेंट विलेज किरेशन इसका मतलब है कि ऐसे विलेज जो आपकी बोर्डर लाइन के तहते हैं बोर्डर लाइन क कि बोर्डर लाइन के राउंड जितने विलेज इससे विस्थापन कर रहे हैं यह वहाँ पे जितने रहने वाले लोग थे वो दूसरे जग जाकर बस रहे हैं तो कोशिश की जाएगी कि उन जो विलेज को डैवलप किया जाए भी लोग अच्छे से रहें अपन करें जीवन और जो बोडर लाइन का पार्ट है उनको थोड़ा सा नेगलेट कर देते हैं तो अभी उन पर जादा फोकस किया जाएगा इसे नेक्स आपको जोब क्रियेशन यानि कि जितने भी जोब्स वगरा है उन पर फोकस किया जाए कहा गया है कि इस बार कि जो प्राइवेट प्राइ तो इसको पालिया जाए यह देखे का किस तरीके से आमनागरिश है वह अपने बजट देख रहे हैं कि इस में क्या मिलने वाला है हमारे लिए क्या फायदा होगा सबस्ते में मैं आपको बदा जाएती हूं इस बार जो भी आपके आजादी का जो महुतसव मनाया जैरू से इसका नाम रखा गया अमरित महोचसा तो इसमें कहा गया कि गोल फोर अमृतकाल और इस यह जो टाइम पीरिएड चल रहा है ना इसको पूरे अमृतकाल कहा दिया गया ठीक है तो इसमें कोशिश की गई प्लान फॉर नेक्स ट्वंटी फाइफ इयर इस बार निरमला सितरम दिया जाएगा ठीक है तो प्लान फोर नेक्स 25 एर के ओपर विजन उनका फोकस जादा रहा है जो किस क्या नाम दिया है उन्होंने इसको अमृतकाल नाम दिया गया क्या जा जा रहा है इसे आगे फोकस किया गया आपका टैली मेडिशन सर्विस में आपको करंट अफर में लन इसे को जो टैली मेडिशनहा है जो टैली मेडिशनन की एप से अपको स्प्लाई करेंगे आपका टैलन vole думаю से आपको सर्विस जी जाएंगी मैडिशनकी और सेक्टर के अंदर कितन रहें करा हैं इसे आगे परिपी मैंसे पे इसलैड़ नाबार देगी हमारी नाबार्वाशच कि गुष्ट सेक्टर बेंक वुक्षaci करेंalten जाए जड़ा ड्रोного इसमें भी ड्रोण को फोकस रखा गया है कि प्रॉइट क्वर्वाइट करवाई जाए गा मेजन कंसरन रहा है पैंडमिक पर यानी कोविड की वजह से कि हर किसी को इतनी बुरी मार पड़े चाहिए वह एजुकेशन में हो यानि कि बिल्कूल बेज़े तरह किसे ना एजुकेशन सिस्टम शलख पा रहे हैं आपका हैल्स सिस्टम हमारे सामने आया है किस तरीके से जहां-जहां हमारे सामने बैड की कमी पड़ी है या फिर प्रोड़क्ट आपका रखा जाएगा है पॉपुलर करने के लिए ठीक है इसे नेक्स अपकर गवर्मेंट किसको इंट्र्ड्यूस करेगी मैंने बताया था ना आपको क्रिप्टो क्रिप्टो क्रेंजी को पर तना टेक्स लगा दिया गया है तो RBI है वो क्या करेगी अभी इस वारे में खुल के चर्चा नहीं हुए बस इतना कहा गया है कि RBI आने वाले टाइम में डिजिटल रुपी ब्लोक्चैन को क्या करेगा भी जारी करेगी ठीक है ताकि हमें उससे कुछ फायदा मिले इससे अगे न्यू वाइब्रेंट विलेजिस जो मैंने आपको बताया जाएगा और प्राइवेट और पब्लिक जो चेटर है अमारा सेक्टर उसमें किया जाएगा तो यह कुछ पॉइंट्स थे आपके सामने बजट से रिलेक्टर जो सारे मैंने आपको बताए हैं किस चेटर के बारे में चर्चा हुई है ठीक है होपसा आपको समझ में आया होगा अपने फ्रेंट के साथ आप शेयर केज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब केज़ेगा इससे पहले मैं आपको बता देते हूं कि साइन्स की कम्प्लीट सीरीज इस इस पर अभी चल रही है स्टाटिक जिके के तैयारी करवाई जा रही है ताकि जो भी आपके एक्जाम हो चाहिए एंटीपीसी का हो गुरूप डी का हो आपका है अपके लिए हैल्पुल रहेगा तो अपने फ्रेंट साथ शेयर केज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा मिलते हैं नेक्स व